गरीब की दिवाली रमेश एक महनती और इमानदार मजदूर था, जो हर दिन इंटेड होने का काम करता था. उसका परिवार, जिसमें उसकी पत्नी सरिता और दो छोटे बच्चे थे, उसी महनत से पेट भर पाता था. दिवाली का त्यावार करीब आ रहा था, और शहर में हर जगा चहल पहल थी. बाजार में सजावट, मिठाईयों की खुश्बू और नए कपड़े देखकर बच्चों का मन ललचा रहा था. पर रमेश के पास इतने पैसे नहीं थे कि वहाँ अपने बच्चों को दिवाली का तौफा दे सके. रोज शाम जब रमेश घर लोटता, तो उसके बच्चे दोड़कर उसके पास आते और पूछते, पापा, क्या हम भी इस बार नए कपड़े और मिठाईया लाएंगे, पर रमेश के पास उनके सवाल का कोई जवाब नहीं होता. उसके मन में अपने बच्चों की खुशी की इच्छा तो थी, पर उसकी जेबे खाली थी. एक दिन रमेश का दोस्त रामू उससे मिलने आया. रामू ने रमेश की हालत को भापते हुए कहा, रमेश, क्यों न हम दिवाली के पहले कुछ अतिरिक्त काम कर लें? शायद इससे हमें थोड़े पैसे मिल जाएं और हम भी अपने बच्चों के लिए कुछ खरीद सकें. रमेश को यह सुझाव अच्छा लगा. उन्होंने ठेकेदार से बात की और रोजाना के काम के बाद अतिरिक्त घंटे काम करने का निरने लिया. रमेश और रामू दोनों देर रात तक महनत करते रहे. थंडी राते भी अब उनकी महनत को रोक ना सकी. आखिरकार दिवाली के दिन से एक दिन पहले ठेकेदार ने उनकी महनत का पूरा महनताना दिया. रमेश ने देखा कि उसकी महनत से उसे थोड़ा अतिरिक पैसा मिला है. वह खुश हुआ और बाजार की ओर चल पड़ा. बाजार पहुँचते ही उसने सोचा, सबसे पहले बच्चों के लिए मिठाई खरीद लेता हूँ. वह हलवाई की दुकान पर गया और दो छोटे-छोटे डिब्बे मिठाईयों के खरीद लिये. फिर उसने बच्चों के लिए रंगीन कपड़े भी देखे और उन्हें खरीद लिया. उसके मन में अब खुशी थी. उसे यकीन था कि बच्चों का चहरा खिल उठेगा. घर पहुँचते ही रमेश ने अपने दोनों बच्चों को बुलाया और उनके सामने मिठाई और कपड़े रख दिये. बच्चों के चहरे पर खुशी का ठिकाना नहीं था. उन्होंने जटपट मिठाईया खाई और नए कपड़े पहनने की जिद करने लगे. उसी शाम रमेश ने अपनी पतनी सरिता से कहा, इस बार हम भी दिवाली के दिये जलाएंगे और घर के बाहर दीप सजाएंगे. सरिता की आखों में भी खुशी की चमक थी. उसने कुछ मिठी के दिये लाकर तेल और रूई से उन्हें जलाने के लिए तैयार किया. दिवाली की रात जब चारो तरफ रोशनी और पटाखों की आवाजे गूंज रही थी, रमेश का छोटा सा घर भी दियों से जगमगा रहा था. बच्चों ने अपने छोटे-छोटे हाथों से दियों को घर के बाहर सजाया. वहाँ खुश थे कि इस बार उनका घर भी दूसरों की तरह रोशनी में नहा रहा था. रमेश ने अपने बच्चों को देखा और सोचा, शायद ये दुन्या के सबसे महंगे तौफे नहीं है, पर मेरे बच्चों की खुशी इसी में है, उसकी आखों में गर्व और संतोश का भाव था. उसने सोचा की असली दिवाली वही है, जहां खुशिया अपने आपको खुश रखने के बजाए, अपने अपनों के चहरे पर मुस्कान लाने में मिलती है. राद भर बच्चे दियों की रोशनी के बीच खेलते रहें, और रमेश वसरिता के मन में संतोश का दीप जलता रहा.